Hey, thanks for tuning into Laksh Fitness. मैं हूं आपका होस्ट लक्ष्य मक्कड़। तो आज मैं बात करने वाला हूं episode number eight fat loss series का। सात एपिसोड्स आपने पिछले देखे। आज हम बात करेंगे creatine सप्लीमेंट के बारे में। आप सभी लोगों ने सुना होगा creatine के बारे में। Creatine सप्लीमेंट को हम फैट लॉस के दौरान ले सकते हैं, नहीं ले सकते, आज हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं creatine होता क्या है। तो मैं बताना चाहूंगा तीन जो अमीनो एसिड्स होते हैं उनको मिलाकर जो बनता है creatine, किडनी में, लीवर में, पैनक्रियाज में हमारी बॉडी खुद क्रिएट करती है। जब हम सप्लीमेंट की फॉर्म में एक्सटर्नल सोर्स से अपनी बॉडी के अंदर लोड करते हैं creatine को, creatine सरप्लस हो जाता है बॉडी के अंदर। जब भी हमारी बॉडी में creatine सरप्लस हो जाता है उसकी वजह से हमारी बॉडी में एक्स्ट्रा creatine हो जाता है, जिसकी वजह से हमें एक्स्ट्रा एनर्जी मिलती है। जब भी एक्स्ट्रा एनर्जी होती है हम वर्कआउट करते हुए उस लोडिंग का इस्तेमाल करते हैं और अपने वर्कआउट इंटेंस बनाते हैं। तो creatine करता क्या है? बहुत सारे लोगों का ये मिसकंसेप्शन है कि creatine water retention करता है, creatine से हम फूल जाते हैं, creatine सिर्फ मसल बिल्डिंग के दौरान
या जब हम बल्किंग फेज में होते हैं तभी करते हैं। तो मैं बताना चाहूंगा आप cutting करते हुए और फैट लॉस करते हुए भी creatine का यूज कर सकते हैं। हाँ,
creatine water होल्ड जरूर करता है, water retention जरूर करता है, लेकिन सिर्फ मसल्स में water retention करता है, आपके फैट के से उसका कुछ लेना देना नहीं है। अगर फैट लॉस करते दौरान आपके पेट के ऊपर फैट है तो वो पानी आपका फैट नहीं होल्ड हो रहा, सिर्फ आपके मसल्स में creatine जो है वो water होल्ड करता है। और मसल्स में water होल्ड करने का मतलब है आपके मसल्स बड़े होंगे, बड़े होंगे तो वो अच्छे दिखेंगे, मसल्स बड़े होंगे तो आपका मेटाबॉलिक रेट बढ़ेगा, मेटाबॉलिक रेट बढ़ेगा तो आपका फैट कम होगा, आपकी फैट परसेंटेज कम होगी, मसल्स ज़्यादा होंगे तो आप अच्छे दिखेंगे, मसल्स नहीं होंगे तो आप बिल्कुल भी अच्छे नहीं दिखेंगे। फैट लॉस सीरीज में अभी तक हम यही बात करते हैं, जितना ज़्यादा आपकी बॉडी के अंदर मसल होगा उतना ही ज़्यादा कम फैट होगा। यही प्रोसीजर है, आपने मसल बनाना है, फैट घटाना है। Muscle building is an asset for life. पिछली वीडियो में भी हमने बताया, आज फिर बता रहा हूं मसल बिल्ड कैसे करेंगे। Creatine एक छोटा सा पार्ट है, आप ऐड कर सकते हैं उसे, बट मसल बिल्ड करने के लिए आपको हाई प्रोटीन रखना पड़ेगा, कार्डियो करना पड़ेगा, वेट ट्रेनिंग करनी पड़ेगी, सभी अपने बेसिक्स हिट करने पड़ेंगे। पहली वीडियोस जाकर देख लें, तब creatine के ऊपर आएं, सिर्फ creatine के ऊपर डिपेंडेंट ना रहें। Creatine आपकी हेल्प जरूर करेगा मसल बिल्ड करने में, मसल्स में water retention लाने में हेल्प जरूर करेगा, बट खाली creatine कुछ नहीं करेगा।
जो आप गंदा खाना खाते हैं उसकी वजह से आप water होल्ड करते हैं बॉडी में, कभी creatine की वजह से नहीं करते।
जो आप
Creatine एक क्यूट सा सप्लीमेंट है, आप ले सकते हैं उसको।
को आप उसको अपनी डाइट में अपने वर्कआउट्स के दौरान ज़रूर ऐड कर सकते हैं। प्री वर्कआउट आप एक सर्विंग ऐड कीजिए और आपका वर्कआउट जो है प्रॉपर इंटेंस कीजिए, वो ऑलरेडी सारा जो creatine है जो आपने सरप्लस अपनी बॉडी में डाला है वो यूज़ हो जाएगा। तो इस वीडियो को, इन्फॉर्मेशन को ग्रैब करें, वीडियो ना समझ आए एक बार दोबारा जाकर देखें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसी ऐसी इंफॉर्मेशनल वीडियोस आने वाली हैं। Bye bye, take care, have a good day.